हम लोग क्या चैप्टर पढ़ रहे हैं? ranking test ना, यानी श्रेणी परीक्षा। इसमें क्वेश्चन सब क्या आता है आपका कि मतलब क्रम में सजाने का आता है, क्रम में सजाने। इसका हम दो टाइप आपको बताएंगे, टाइप वन और टाइप टू। इसका कम से कम दस से बारह क्वेश्चन पढ़ो और एक मतलब बेसिक, अगर बेसिक बेसिक सब एक बार समझ जाओ, एक ही एक ही टाइप से ही क्वेश्चन आता है। जैसे क्रम में कैसे सजाना है, किस टाइप से होगा, तो आपको क्वेश्चन यहाँ पर मतलब दो दो सेकंड, तीन तीन सेकंड या पाँच सेकंड में भी क्वेश्चन बन जाएगा। खाली एक बार पढ़ो और एक बार पढ़ने का दस, दस या पंद्रह या बीस क्वेश्चन, हम लगभग दस से पंद्रह क्वेश्चन आपको करा देंगे। लेकिन घर में जाके ना इसका कम से कम पचास सौ क्वेश्चन क्या करो, सोल्व कर दो। एक क्लास में आपका पूरा ranking test खत्म हो जाएगा। आठ दस क्वेश्चन, दस पंद्रह क्वेश्चन करा देंगे, आपको आइडिया हो जाएगा। और घर में जाओ और उसको क्या, जितना ज़्यादा क्वेश्चन प्रैक्टिस करोगे, जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे उतना क्वेश्चन आपका बन जाएगा। देखो पहला टाइप, पहला टाइप में आपको कौन सा क्वेश्चन रखें, देखो फर्स्ट टाइप में जो क्वेश्चन सब है आपका, जैसे क्रम में कहीं पर बोलेगा कि क्रम में सजाने बोले, जैसे मतलब ऊपर ऊपर से नीचे होगा, जो बड़ा होगा नाटा होगा छोटा होगा, या फिर उससे छोटा है, या फिर ये आपका दे देगा कि क्रम में जैसे बेंच के ऊपर रखा गया पुस्तक है, या फिर एक दिन दो दिन जो क्रम होगा, मतलब कुछ ना कुछ एक क्रम में रहेगा। तो क्रम में जो सजाते हैं हम लोग कैसे से, अगर बड़ा छोटा है, जो बहुत जन देखो बहुत सारा टेक्निक से बनाता है। जैसे बहुत जन क्या करता है, आपको सिंबल सब दे दे के बनाएगा। जैसे ए अगर बी से बड़ा है तो ये सिंबल सब देगा, यहाँ पर बी से ए बड़ा है, सी से बड़ा है। तो हम ये सब नहीं करते हैं। हम अगर कोई बड़ा है ना नाटा है या छोटा है, लंबा है, इसी पर ही क्वेश्चन आएगा आपका। जितना ranking test का पहला टाइप का क्वेश्चन है वो बड़ा छोटा पर आधारित आएगा। तो हम क्या करते हैं, सीधा सीरियल वाइज हम क्या लिखते हैं, जो बड़ा होगा क्या करेंगे उसको ऊपर में लिखेंगे, जो छोटा होगा वो क्या करेंगे नीचे। वहीं पर कहीं पर लंबा या नाटा दे देगा, कोई मेज का नीचे या ऊपर दे देगा, या आगे या पीछे दे देगा, क्रम वाला ही देगा ना। तो हम क्या करेंगे, सीरियल वाइज ऊपर से क्या नीचे सजाते जाएंगे। जैसे देखो पहला क्वेश्चन में आपको क्या बोला, बोलो
श्वेता शुभम से लंबी है।
श्वेता किससे लंबी है? देखो श्वेता शुभम से लंबी है, यानी शुभम के शुभम के ऊपर में कौन होगा, शुभम के ऊपर में श्वेता हो गया। देखो शुभम से लंबी थी ना, तो शुभम को नीचे रख दिया, उसके ऊपर में श्वेता। फिर सेकंड लाइन क्या बोल रहा,
उतनी लंबी नहीं जितना कि ये शशि।
उतनी लंबी नहीं, उतनी लंबी नहीं जितना कि एसएससी, मतलब एसएससी क्या ये दोनों से लंबी है, एसएससी उससे ऊपर हो गया। फिर उसके बाद क्या बोल रहा,
रंजिता से मोटी।
एसएससी रंजीता से नाटी है, तो यहां पर कौन ऊपर में, सबसे ऊपर में कौन हो गया, रंजीता, रंजीता एसएससी।
रंजिता
उसके बाद
उतना लंबी नहीं है जितना कि।
और रंजीता उतनी लंबी नहीं जितना कि क्या बोल रहा मनोज, मतलब रंजीता से भी ज्यादा ऊंचा, ज्यादा लंबा कौन है, मनोज, यानी मनोज क्या हो गया सबसे ऊपर। तो देखो ये सबसे ऊपर हो गया तो ये सबसे लंबा हुआ, सबसे नीचे में कौन हुआ, शुभम हुआ, तो शुभम क्या सबसे छोटा हुआ, और बीच में बोलेगा तो ये शशि हो गया। जो क्वेश्चन देगा तो यहाँ पर क्या पूछा, क्या पूछा था, सबसे लंबा कौन है, तो सबसे लंबा क्या होगा, मनोज, आंसर। समझ में आया? इस टाइप से ही बैठा हो, आपको कोई सिंबल विम्बल देखने का जरूरत नहीं। अगर बड़ा छोटा लंबा कैसा भी क्वेश्चन देगा आप क्या सीधा बैठाते जाओ।
पांच पुस्तक एक मेज पर रखा है, मतलब सीरियल रखा होगा, एक के ऊपर एक रखा होगा, तो हम सीरियल बैठाते जाएंगे। सबसे पहले क्वेश्चन में क्या बोल रहा है,
ए को ई के नीचे।
ए को जो है ई के नीचे रखा जाए। देखो ई के नीचे कौन, किसको रखा जा रहा है, ए, तो इधर ई रखे तो ए क्या होगा, उसके ठीक नीचे हो जाएगा।
नीचे।
फिर सेकंड लाइन,
सी को डी के ऊपर।
सी को डी के ऊपर, देखो यहां से कुछ पता चल रहा है, नहीं पता चल रहा है, इसको साइड में रखो।
बी को ए के नीचे।
बी को ए के नीचे, देखो ए है तो ए के नीचे कौन आएगा, बी, यानी यहां पर बी हो गया। उसके बाद
डी को ई के ऊपर।
डी को ई के ऊपर, अगर ई यहां है तो ई के ऊपर कौन होगा, डी। और पहला लाइन क्या बोला था, सी को डी के ऊपर। अब डी यहां आ गया तो डी के ऊपर कौन हो जाएगा, सी। अगर डी के ऊपर सी हो गया तो क्वेश्चन में फिर क्या पूछा, सबसे
सबसे आसपास कौन करेगा मेज को?
हाँ मेज, अगर यहाँ मेज पर देखो एक दो तीन चार पुस्तक रखा गया, ये मेज है, तो मेज के तल को कौन स्पर्श करेगा, जो नीचे पुस्तक है। अगर मेज के में चार पुस्तक रखेंगे, पांच पुस्तक रखेंगे, तो जो सबसे नीचे पुस्तक होगा वो ना स्पर्श करेगा, तो आंसर क्या होगा, बी पुस्तक। समझ में आया? शिशिर जो है चारू से लंबा, मतलब चारू के ऊपर में किसको रखें, शिशिर। सेकंड क्वेश्चन बोलो, सेकंड लाइन बोलो।
लेकिन राजू से नाटा
लेकिन राजू से नाटा, मतलब शिशिर जो है राजू से नाटा, मतलब राजू क्या होगा, उसके ऊपर होगा। उसके बाद
और उतना ही लंबा जितना कि दिलीप।
जित उतना उतना ही लंबा जितना कि दिलीप, मतलब शिशिर के समान कौन होगा, दिलीप, सेम लंबा ना, तो इसलिए सेम लाइन में रखें। उसके बाद
लेकिन अशोक से लंबा है।
लेकिन अशोक से लंबा, लेकिन ये जो दिल, दिलीप जो है वो अशोक से क्या है, लंबा, मतलब अशोक क्या होगा, शिशिर और दिलीप से क्या होगा, नीचे होगा, नीचे होगा ना। अब नीचे होगा तो आपको पहला लाइन को, पहला कथन क्या दिया था बोलो, ये ऑप्शन, ऑप्शन जो दिया था, पहला ऑप्शन जो दिया था उतना ही लंबा जितना कि शिशिर बोल रहा है, शिशिर के लंबा है ये, अशोक, अशोक क्या है पूछा था ना, अशोक से, अशोक तो ये दोनों से क्या है, नाटा है, लेकिन ये दोनों से नाटा है, लेकिन ये इसके बारे में देखो कुछ भी नहीं बोला अभी तक। ये कौन था, सी से चारू था, चारू के बारे में कुछ नहीं बोला था।
चारू।
तो यहाँ से जब अगर अशोक इससे नाटा है तो पहला लाइन पढ़ो, देखो उतना ही लंबा जितना कि शिशिर बोल रहा है, शिशिर के उतना लंबा है नहीं, उससे ये क्या नाटा है, तो गलत है ये। दूसरा, दूसरा कथन चारू से नाटा बोला, चारू से क्या अशोक नाटा है, बोला नहीं है, चारू से नाटा भी हो सकता है या चारू से बड़ा। ये अशोक जो है दिलीप से क्या है, नाटा है, दिलीप से नाटा है, लेकिन चारू से बड़ा है या छोटा है नहीं बताया, तो ये भी नहीं होगा। तीसरा राजू से लंबा, राजू से लंबा ये भी नहीं होगा। चौथा अशोक से अशोक किसके बारे में पूछा था?
अशोक के बारे में।
अशोक से नाटा ऑप्शन दिया और शिशिर से नाटा। तो देखो चौथा अंतिम ऑप्शन जो दिए थे शिशिर से क्या होगा? नाटा। अगर दिलीप से ये नाटा है तो शिशिर से भी क्या होगा? नाटा, यानी ऑप्शन डी जो होगा आपका सही हो जाएगा, शिशिर से नाटा। समझ में आया? चलो देखो बैठाने का और लिखने का तरीका हमेशा क्या होना चाहिए? सेम होना चाहिए। अगर आप सेम तरीका से कोई भी क्वेश्चन बनाते हो तो क्या आपका गलती होने का चांस कम होता है और स्पीड भी क्या होता है, बढ़ते जाता है। इसीलिए कोई भी क्वेश्चन हम बोलते बना रहे हो तो एक ही तरीका से बनाओ, सेम तरीका से। इस टाइप का क्वेश्चन को हम बोल रहे हैं सीधा ऊपर से नीचे बैठाओ, लंबा बड़ा छोटा कुछ भी देगा क्या ऊपर से नीचे, आगे पीछे भी देगा तो आगे है मतलब उसको ऊपर में रखो और पीछे है तो क्या नीचे में रखो, तो आपका क्वेश्चन क्या गलती नहीं होगा और समझ में भी अच्छा आएगा और जल्दी बनेगा। समझ में आया? तो चलो पहला लाइन बोलो।
आनंद सूरज से लंबा है।
देखो क्वेश्चन जैसे बोलेगा हम देखो स्टेप स्टेप करेंगे, आप क्वेश्चन को समझते जाओ। आनंद क्या बोला? सूरज से लंबा, इसका मतलब क्या समझे? आनंद जो होगा वो सूरज से लंबा, तो सूरज के ऊपर हम किसको रखें?
आनंद।
आनंद। आप पूरा नाम भी लिख सकते हो या शॉर्ट में भी लिख सकते हो। शॉर्ट में लिखोगे तो डबल डबल नाम होगा तो पूरा लिखना पड़ेगा। आनंद सूरज से लंबा, यहां पर लिख लो सूरज, सूरज से कौन लंबा हुआ? आनंद। ठीक है, आगे सेकंड
साधनी उतना लंबा नहीं जितना कि आनंद है।
देखो साधनी उतना लंबा नहीं जितना कि बोल रहा आनंद, मतलब साधनी जो है वो आनंद से क्या छोटी है, लेकिन ये सूरज के बारे में नहीं बोला, मतलब ये साधनी सूरज से ऊपर भी हो सकता है या सूरज से नीचे, इसीलिए हम इसको साधनी को साइड में रखें। सेकंड लाइन पर थर्ड, लेकिन क्या बोल रहा अशोक, जो साधनी जो होगा अशोक से क्या होगा?
लेकिन अशोक से लंबा है।
लंबा होगा। उसके बाद
सूरज भी साधनी
सूरज भी साधनी जैसा लंबा नहीं है।
देखो सूरज बोल रहा है साधनी जैसा लंबा नहीं है, मतलब सूरज जो है साधनी से क्या होगा?
लंबा नहीं।
छोटा होगा।
छोटा हो जाएगा, मतलब सूरज के ऊपर में कौन होगा?
साधनी।
साधनी होगा। इसके बाद बोलो, हाँ
लेकिन अशोक से लंबा है।
लेकिन देखो सूरज साधनी जैसे लंबा नहीं बोला, लेकिन अशोक से क्या है? लंबा। देखो साधनी से छोटा कौन था? अशोक था, लेकिन अशोक जो है बोल रहा सूरज से क्या, सूरज से लंबा नहीं है, मतलब जो सूरज जो बोला है अशोक से लंबा है बोला ना, मतलब अशोक क्या हो जाएगा? नीचे हो जाएगा। उसके बाद
बताएं कि इनमें से सबसे लंबा कौन है?
बताइए कि इनमें से सबसे लंबा, देखो आ, आनंद क्या था, साधनी, सूरज और अशोक, सबसे लंबा कौन हुआ? जो सबसे ऊपर में, यानी आंसर क्या होगा?
आनंद।
आनंद। सबसे छोटा बोलता अशोक हो जाता। देखो बैठाने का ये तरीका सबसे बेस्ट है और टाइम भी नहीं लगेगा आपका। क्वेश्चन में क्या बोल रहा है? ए जो है बी से लंबा है ना, अगर ए जो है बी से लंबा, यानी यहां पर बी रखेंगे तो बी से ऊपर कौन हो जाएगा? ए हो जाएगा। देखो ए जो है बी से लंबा ना, तो बी के ऊपर में रखें। फिर सेकंड लाइन में बोल रहा है बी जो है सी से लंबा ना, तो देखो सी यहां होगा, सी से ऊपर में कौन हो गया?
बी सी से लंबा।
बी, तो सी से लंबा बी हुआ। अब थर्ड में क्या बोल रहा है?
लेकिन डी से नाटा।
लेकिन डी से नाटा। ये जो बी जो है बोला था किससे? सी से लंबा है, लेकिन किससे नाटा है?
लंबा।
डी। देखो बी जो है डी से नाटा है, मतलब डी जो होगा क्या बी के ऊपर होगा। अब बी के ऊपर डी कहां पर होगा? तो यहां पर देखो यहां भी डी हो सकता है या ए के ऊपर भी हो सकता है, मतलब बी से तो लंबा होगा लेकिन डी कहां पर होगा अभी नहीं दिया। आगे बोलो
सबसे लंबा कौन है?
सबसे लंबा कौन है? देखो ए होगा या डी होगा?
पता नहीं।
बी से लंबा कौन है? डी है। बी से लंबा कौन है? डी है, लेकिन ए से लंबा डी है या वो नहीं बोला, मतलब यानी यहां पर ए भी हो सकता है या डी। सबसे लंबा में कौन हो सकता है? ए भी हो सकता है या डी। तो आंसर क्या बनेगा? ए या डी। डी जो है बी से लंबा है लेकिन ए से हमको पता नहीं चल रहा, ए से लंबा या छोटा नहीं पता चल रहा, मतलब ए से अगर नीचे होगा तो ये नीचे भी हो सकता है या ऊपर भी हो सकता है, यानी सबसे लंबा में ए हो सकता है या डी हो सकता है। समझ में आया? पांच व्यक्ति सड़क पर टहल रहे, सीधा खड़ा होगा आगे, हम तो हम बोले ना जैसे भी टहल रहा होगा, कोई सीधा ऐसे बनाएगा, हम हमेशा सीधा लेके ही बनाते हैं। सीधा टहल रहा तो आगे तरफ जा रहा, रास्ता रास्ता ऊपर है हम सोचते हैं, ठीक है। तो पांच व्यक्ति टहल रहा तो बोलो आगे क्वेश्चन,
डी ए से आगे।
डी ए से आगे है।
डी किससे आगे है? ए। देखो डी जो है ए से आगे, तो ए इधर होगा तो ए के ऊपर में कौन हो जाएगा? डी। अब ए से आगे है मतलब ये आगे हुआ ना। फिर उसके बाद
ई बी का अनुसरण कर रहा है।
ई जो है बी का अनुसरण कर रहा है, इसका मतलब क्या है? बी और ई एक साथ जा रहा है, अनुसरण कर रहा है मतलब एक सीधा में दोनों रह के बात करते करते जा रहा, जा रहा ना। आगे
सी सी ए और बी के बीच।
सी जो है ए और बी के बीच, देखो ए यहां आ चुका है, सी जो है ए और बी के बीच ना, अगर सी जो होगा ए और बी के बीच, तो यहां ए आ चुका है तो इधर बी आएगा, तो सी इसके बीच में आएगा, सी तब ना ए और बी के बीच में होगा, सी जो हो जाएगा ए और बी के बीच में, और बी का अनुसरण कौन कर रहा था? ई, मतलब बी और ई दोनों लास्ट में एक ही साथ बात कर दिया जा, सबसे पहले डी, फिर उसके बाद ए, ए के बाद सी, फिर बी और ई। तो क्वेश्चन में क्या पूछा था?
मध्य में।
मध्य में यानी बीच में कौन है? देखो आगे में दो जन, पीछे दो जन, बीच में कौन है? सी आंसर।
पैसा मत दो।
हाँ पांच जन है तो आगे पीछे मध्य कौन सा होगा? आगे में दो जन, पीछे में दो जन है, तो बीच में कौन हुआ? सी ना हुआ।
कौन सा क्वेश्चन सबको रखते हैं। देखो टाइप टू का क्वेश्चन समझने से पहले आपको एक बता देते हैं सिंपल सा। जैसे हम लोग का क्लास में ही हम आपको बता देते हैं, हम लोग का क्लास में टोटल विद्यार्थी कितना है, तीस है। टोटल स्टूडेंट कितना है, तीस विद्यार्थी है। तो अगर हम देखेंगे, अगर आप लोग को सीरियल वाइज सजाएंगे तो आगे से पीछे या फिर बाएं से अगर सीधा सीधा अगर अगर सीधा खड़ा करेंगे इस टाइप से तीस जन को, तो ये बाएं से क्या होगा और वो दाएं से होगा। अगर आपको इस इस टाइप से सीधा खड़ा किया जाए तो ये ऊपर से क्रम अगर हम क्लास का रोल नंबर के हिसाब से ले रहे हैं तो आपका एक से लेकर तीस तक होगा ना। अगर ऊपर से हम लेंगे तो ये नीचे से, एक तो बाएं से या दाएं दे देता है या ऊपर से या नीचे दे देगा। अगर आप लोग तीस जन हो तो हम अगर तीस जन में से किसी एक एक जन को ले लेते हैं, कोई भी एक जन को ले लेते हैं। अगर कोई एक जन को ले रहे उसका रोल नंबर कितना है, बारह है। उसका रोल नंबर कितना है टोटल, देखो मेरे पास तीस विद्यार्थी था, उसका रोल नंबर बारह। अगर हम इधर से लेंगे तो ये किधर से ले रहे हैं, बाएं से, और इधर कौन सा है, दाएं से। अगर बाएं से इसको लिए तो रोल नंबर बारह हुआ। अगर वही चीज उसको अगर हम दाएं से लेंगे तो कितना होगा,
उन्नीस।
देखो अगर ये वाला सिंपल सा, अगर आप ना एक अपने ऊपर सोचो, अगर मेरा जैसे क्लास में मेरा रोल नंबर कितना है, दस है, मेरा रोल नंबर अगर मान के चलो दस है या बारह है, चलो मेरा रोल नंबर कितना है, बारह है। अगर मेरा रोल नंबर बारह तो मेरा आगे में कितना जन है, ग्यारह जन, और मेरे पीछे में कितना जन होगा, टोटल तीस जन था ना।
ग्यारह।
अगर मेरा रोल नंबर बारह है तो मेरे पीछे में कितना जन होगा, अठारह जन होगा। अगर अठारह अठारह जन है तो मेरा मेरा जो स्थान लाने के लिए क्या करना होगा, अठारह में प्लस एक उन्नीस होगा। या फिर मेरे आगे में देखो ग्यारह जन था तो मेरा स्थान लाने के लिए ग्यारह प्लस एक बारह। ये एक दो कॉन्सेप्ट सब छोटा छोटा बेसिक चीज सब है, ये सब समझते हो तो फिर आपको बनाने में कोई दिक्कत नहीं होगा। जैसे इसके पीछे में कितना जन था, अठारह जन था, तो उसका स्थान जब आए अठारह प्लस एक उन्नीस। अगर इस टाइप से, अगर दाएं से क्या स्थान होगा बाएं से क्या स्थान होगा, तो इसका आपको जरूरत पड़ेगा। इसके अलावा देखो अभी हम आपको बताएं, अगर हम यहां से जब बाएं से गए तो कितना स्थान हुआ, बारहवां। अब जब दाएं से गए तो इधर से कितना स्थान था, इसके पीछे में अठारह जन, तो उसका स्थान कितना, अठारह प्लस एक उन्नीस, यानी कितना जन हुआ, इकतीस। देखो मेरा पास तीस जन था, यहाँ इकतीस जन कैसे हो गया?
उसको दो बार गिन
इसको जब बाएं से गए एक बार गिने, दाएं से गए एक बार गिने, अगर दो बार कोई व्यक्ति को गिन ले तो क्या वो दो ठो हो जाएगा? तुम लोगों में से किसी एक को दो बार गिनेंगे तो क्या दो ठो हो जाओगे? नहीं होगे ना। जैसे इसी को देखो, बाएं से गिने बारह, दाएं से गिने अठ उन्नीस हुआ, तो यहाँ पर टोटल इकतीस जन हुआ। मतलब एक अगर दोनों तरफ से एक जन को गिनते तो एक क्या हो जाता है, इसको दो बार गिन लिए तो वो एक माइनस कर देंगे, तो अगर एक माइनस कर देंगे तो टोटल कितना विद्यार्थी आ जाएगा, तीस। अब इसी क्वेश्चन को देगा, अगर कोई ऊपर से, अगर ऊपर से हम मान लिए चौदहवां स्थान है, ऊपर से कितना स्थान है चौदह, तो नीचे से कितना स्थान होगा? देखो टोटल मेरे पास तीस विद्यार्थी ना, टोटल कितना विद्यार्थी है तीस। अगर ऊपर से इसका स्थान कितना है चौदह, तो ऊपर से उसका स्थान चौदह, तो नीचे से कितना होगा? देखो तीस जन में ऊपर से चौदह है तो नीचे में कितना जन है सोलह। अब नीचे में सोलह है तो उसका स्थान कितना होगा, सोलह प्लस मेरे पीछे में सोलह जन है तो मेरा रोल नंबर कितना होगा, सोलह और एक सत्रह, इस टाइप से। या फिर दाएं से लिए और मतलब ऊपर से लिए नीचे से लिए, तो तीस इधर जैसे तीस, अगर हमको तो दो बार गिन लिए ना, अगर यहाँ ऊपर से एक बार लिए मेरा मेरा स्थान गिने, अब सेकंड बार नीचे से जब गिने फिर दो बार गिने, तो टोटल जो तीस था कितना हो गया इकतीस, इकतीस में से चौदह घटा दिए सत्रह, सेम चीज आया। तो ये कॉन्सेप्ट है, ऐसा कॉन्सेप्ट हम बनाओगे तो कोई भी क्वेश्चन आपका गलती नहीं होगा। तो ये समझ में आया, आ गया? चलो देखते हैं। किसी कक्षा में देखो, किसी कक्षा में कितने विद्यार्थी थे मान लीजिए इतने, इसमें अजय का क्रमांक बोल रहा, किसका? अजय। अजय का जो क्रमांक है ऊपर से कितना है बोल रहा, ऊपर से जब आता है तो अजय का क्रमांक पंद्रह, और नीचे से जब जाता है अजय का क्रमांक इक्कीस, पंद्रह और इक्कीस छत्तीस।
छत्तीस।
देखो ऊपर से जब आए अजय को एक बार गिने, नीचे से आए अजय को एक बार गिने, तो अजय को दो बार गिन लिए, तो कुल विद्यार्थी बोलेगा तो अजय, अजय को दो बार गिने तो एक माइनस कर देंगे ना, तो छत्तीस माइनस एक पैंतीस। क्या समझ में आया? वाह, आया। इक्यावन विद्यार्थी है ना, किसी कक्षा में कितना विद्यार्थी है? इक्यावन। टोटल इक्यावन विद्यार्थी है, उसमें किसका बोल रहा? मेघा का स्थान, मेघा का स्थान कितना है? इक्कीसवां। देखो इक्कीसवां है तो नीचे से उसका स्थान क्या होगा? अगर इक्यावन विद्यार्थी है, मेघा का स्थान ऊपर से इक्कीसवां है, तो नीचे से उसका स्थान क्या होगा? देखो इक्यावन में से उसका स्थान इक्कीस है, मतलब उसके पीछे में कितना जन है? तीस जन है। अगर मेरा पीछे में तीस जन है तो मेरा रोल नंबर कितना होगा? तीस प्लस एक, इकतीस। समझ में आया कि नहीं? नहीं आया?
आया। और एक बार बता
देखो ध्यान से सुनो, अगर किसी कक्षा में क्या बोल रहा है, किसी कक्षा में इक्यावन विद्यार्थी है, कितने विद्यार्थी है? इक्यावन विद्यार्थी है। अगर किसी कक्षा में इक्यावन विद्यार्थी है और मेघा का स्थान बोल रहा, कौन है? मेघा। मेघा का स्थान ऊपर से कितना हो जा रहा? इक्कीसवां है। मेघा का स्थान कितना है? इक्कीस। अगर इक्यावन जन में इक्कीस जन इधर है तो मेघा से पीछे कितना जन होगा? इक्यावन में से इक्कीस यानी तीस जन।
तीस।
अगर यहां पर तीस जन है तो मेघा का स्थान कितना होगा? जैसे देखो अगर मेघा से पीछे में कितना जन है? तीस जन, तो उसका रोल नंबर कितना होगा? तीस। फिर उसका बार, बारी आएगा तीस प्लस एक इकतीस, यानी नीचे से मेघा का स्थान कितना हो जाएगा?
इकतीस।
इकतीसवां। समझ में आया? ट्रिक बताएंगे? हाँ ये तो है, नीचे में जितना बचा ना वहां पर किताब से में पढ़ोगे ना, देखो किताब में पढ़ोगे तो इक्यावन माइनस इक्कीस ट्रिक में लिख के देगा, इतना माइनस इतना प्लस वन, वो चीज़ रटना नहीं है। अगर बेसिक चीज़ थ्रू समझे रहोगे तो आपको ट्रिक का क्या दरकार, ये तो बेसिक है ना कहानी, आराम से समझोगे। या फिर आपको दूसरा अगर इसी को ही बनाना है तो इसे भी आप बना सकते हो। देखो टोटल कितना विद्यार्थी था? इक्यावन। अब मेघा का स्थान ऊपर से कितना है? इक्कीसवां, और नीचे से कितना होगा? नीचे से कितना होगा पूछा ना। देखो ऊपर से और नीचे से जब दोनों तरफ से गिनते हैं तो इसको दो बार गिनते हैं, तो टोटल में क्या होता है, एक वृद्धि हो जाता है। तो इक्यावन जो था तो एक उसमें वृद्धि होगा तो कितना हो जाएगा? बावन। बावन में से ऊपर का स्थान इक्कीस, तो नीचे से कितना हो जाएगा? दो में एक गया एक, पांच में दो तीन, इकतीस। ये भी कर सकते हो, समझ में आया? टोटल इक्यावन विद्यार्थी था। अब उसमें से एक बार ऊपर से लेना, एक बार नीचे से लेना, तो क्या होता है दोनों तरफ से जब लेते हैं तो एक जन को एक बार ज्यादा ले लेते हैं ना, दो बार गिनते हैं ना एक जन को, तो प्लस वन यानी बावन विद्यार्थी टोटल हो गया। अब उसमें से ऊपर का इक्कीस है तो नीचे से कितना होगा, इक्कीस घटा दिए इकतीस। ऐसा ही बना। क्वेश्चन में क्या बोल रहा है, चालीस विद्यार्थियों की एक कक्षा में ना टोटल विद्यार्थी कितना है, चालीस विद्यार्थी है। उसमें से राजू का क्रमांक कितना है बोल रहा, उन्नीसवां। जो राजू का क्रमांक कितना है उन्नीस, मतलब राजू के नीचे में कितना जन होगा, चालीस में से उन्नीस, उन्नीसवां स्थान पर राजू है तो उसका नीचे में कितना जन हुआ, इक्कीस। अब राजू के नीचे में इक्कीस जन है तो नीचे से उसका क्रमांक पूछेंगे, उसका नीचे में इक्कीस है तो उसका रोल नंबर इक्कीस प्लस एक बाईस। या फिर एक बार ऊपर से ले रहे एक बार नीचे से लेंगे तो राजू को क्या दो बार गिनाएगा, यानी टोटल जो चालीस था उसमें एक प्लस हो जाएगा यानी इकचालीस। अब ऊपर से स्थान उन्नीस है तो नीचे से कितना होगा, इकचालीस माइनस उन्नीस, ग्यारह में नौ हो गया दो, यानी तीन में एक गया बाईस आंसर। दोनों तरीका से बना सकते हो जो भी बना। पढ़ो और देखो क्वेश्चन को पढ़ोगे, जैसे लिखने का जो तरीका हम बोल रहे हैं ना सही रखोगे तो कभी गलती नहीं होगा। क्वेश्चन बोलो, बाएं तरफ से ना, ये बाएं तरफ से ना, बाएं तरफ से एक का स्थान कितना है, बा, बाएं तरफ से एक कितने स्थान पर है, पंद्रह, और दाएं तरफ से बी, बी कितने स्थान पर है, सातवां।
पंद्रहवा बीस
इनके बीच में कितना जन है, तीन। देखो बाएं से ए को पंद्रह स्थान कर दिए और बी को दाएं से सात, ये दाएं से ये सात हुआ ना, और बीच में कितना जन है, तीन जन। देखो तीन जन रख दिए। अब जो सी है ए के तुरंत बाएं है, अगर देखो सी, अगर ए यहां पर है तो सी ए का बाएं हाथ किधर होगा, आगे हो रहा ना, तो ए के तुरंत दाएं कौन होगा, सी। ए के तुरंत दाएं मतलब सी यहां पर है। अब दाएं से, दाएं से सी का स्थान पूछा, देखो दाएं से यहां तक कितना है, सात, आठ नौ दस ग्यारह बारह, सी का स्थान बारहवां, गिन लो सीधा सात तीन दस ग्यारह बारह, सी का स्थान बारहवां। क्वेश्चन जैसे बोला वैसे किए, कुछ कुछ नया किए क्या? तो, तो क्वेश्चन बोला फटाफट बना देते। छत्तीस विद्यार्थियों की एक कक्षा में बोल रहा ना, टोटल विद्यार्थी कितना है, छत्तीस विद्यार्थियों की एक कक्षा में, छत्तीस विद्यार्थियों की कक्षा में लड़कों की संख्या क्या बोल रहा, लड़कियों की संख्या से दो गुनी, यानी बॉयज और गर्ल्स का अनुपात कितना है? एक और दो, एक और दो यानी दो अनुपात तीन, दो और एक तीन, तीन के बराबर कितना? छत्तीस। तो तीन कितना से कट रहा? बारह से, तो बारह एक बारह, बारह दूना चौबीस। मतलब गर्ल्स कितना है, लड़कियां हैं बारह और लड़के लड़के कितने हैं? चौबीस। उसमें बोल रहा सरिता, सरिता क्या बोल रहा क्वेश्चन बोलो।
तेरह लड़के सरिता के पहले।
तेरह लड़के जो है सरिता के पहले, और सरिता का क्रमांक कितना है बोल रहा उन्नीसवां। देखो यहाँ पर जो सरिता है उसका क्रमांक कितना है? उन्नीस। समझ में आया? सरिता का क्रमांक देखो छत्तीस जन था, उसमें सरिता का क्रमांक कितना है? उन्नीस। और सरिता से पहले कितने लड़के हैं?
तेरह।
देखो सरिता से पहले कितने लड़के हैं बोला तेरह। देखो ये इसका स्थान कितना था? उन्नीसवां। अगर इसका स्थान उन्नीसवां था तो यहां पर अगर उन्नीस जन था तो उसके आगे में कितना जन है टोटल?
तेरह
टोटल कितना जन है बोले? अगर सरिता का क्रमांक उन्नीस है, अगर उसका स्थान उन्नीस है मतलब उससे पहले कितना अठारह जन होगा ना, उसका रोल नंबर उन्नीस है तो उससे पहले कितना जन है? अठारह जन है। अगर यहां पर टोटल अठारह जन है तो इस अठारह में से क्या है, बॉयज कितना है? तेरह, तो गर्ल्स कितना होगा? पांच हो गया। टोटल अठारह जन था ना, तेरह तेरह टू बॉयज है, अठारह में से तेरह बॉयज है तो गर्ल्स कितना होगा? पांच। और लड़कियां सरिता के पहले में कितना लड़की है? पांच, तो सरिता के बाद में कितनी लड़की है क्वेश्चन दिया था। अब यहाँ पर टोटल लड़कियों की संख्या बारह है, अब पांच टू ऊपर में सरिता का और सरिता मिला के छः हुआ तो उसके पीछे में और बचा कितना? बारह में से छः चल गया तो छः लड़कियां। कोई दिक्कत है? खाली समझना था। इसको जो लिखने का तरीका अच्छा से लिखो, गलती नहीं होगा। लिखने का तरीका को अच्छा से लिखो, जो कॉन्सेप्ट पहले बनाए हैं वही कॉन्सेप्ट से बनेगा। क्वेश्चन में क्या बोल रहा है, सीता का स्थान बाएं से कितना है? देखो ये बाएं तरफ से ना, बाएं तरफ से जो सीता का स्थान है वो कितना है? सातवां स्थान है। और दाएं से लीना का स्थान, दाएं तरफ से जब देख रहे किसका स्थान? लीना का स्थान कितना है? नौवां। अब देखो बाएं तरफ से सीता का स्थान कितना था? सात, और दाएं से लीना का स्थान क्या था? नौ। दोनों अपना स्थान क्या करेगा? अदल बदल करेगा। मतलब सीता के जगह में कौन आ जाएगा? लीना, और लीना के जगह में क्या आ जाएगा? सीता। उसके बाद क्वेश्चन में क्या बोल रहा?
सीता बाएँ
अब सीता बाएं से कितना हो गया? देखो सीता यहां पर आ गया ना, और ये बाएं से कितना स्थान पे हो गया?
ग्यारह।
ग्यारह। देखो ये बाएं से है और ये दाएं से, ये लाइन को देखो, ये बाएं से यहां तक और ये दाएं से यहां तक, ये यहां पर बाएं से कितना हुआ था? ग्यारह, ग्यारह हुआ था ना, ग्यारह प्लस नौ, ग्यारह नौ बीस। अब ये बाएं से एक बार लिए हैं और दाएं से एक बार लिए, माइनस वन।
उन्नीस। जगह चेंज किया था ना, सीता के जगह में कौन आया था, लीना आया था, तो यहाँ सीता के जगह में लीना आ गया, लीना के जगह में सीता आ गया, तो ये लीना के जगह में अगर सीता आया और ये बाएं से ग्यारह हो गया, अगर ये ग्यारह बाएं से यहाँ तक ग्यारह है और ये दाएं से यहाँ तक नौ है, ये बाएं से यहाँ तक हुआ, ये दाएं बाएं और दाएं प्लस करते ग्यारह नौ बीस, अब बीस इसको दो बार गिन लिया ना तो एक माइनस किए उन्नीस, समझ में आया? इसी का दूसरा तरीका ही बना सकते हो। देखो सीता का यहाँ से दाएं दाएं से कितना था यहाँ तक सात था, अब जब यहाँ पर गया तो कितना हो गया ग्यारह, मतलब यहाँ के बीच में सात से आठ नौ दस ग्यारह, मतलब यहाँ पर तीन जन है, बीच में तीन जन है ना, तब ना देखो यहाँ पर सात था और यहाँ पर गया तो ग्यारहवां स्थान हो गया, आठ नौ दस ग्यारह, मतलब यहाँ बीच में कितना जन हुआ तीन, ये नौ तीन सात प्लस हो जाएगा ना टोटल। कोई दिक्कत है? लिखने का तरीका मेन है, लिखने का तरीका। अगर इसी टाइप का एक बार लिखो, दो बार लिखो, तीन बार लिखो, चार बार लिखो, पांच बार, दस बार लिखोगे ना, आपको लिखने का तरीका भी समझ में आ जाएगा और डायरेक्टली देख के ही बना दोगे। हम तो ये बाएं और दाएं देख लिए थे, नौ और ग्यारह उन्नीस बीस हो रहा, मतलब एक माइनस होगा उन्नीस होगा, हम पहले ही देख लेते हैं क्वेश्चन को बिना ये लिखे भी हम बना सकते हैं, बिना लिखे तुम लोग भी बना नहीं सकोगे, लेकिन आपको ऐसे लिख लिख के कम से कम बीस बार बनाना पड़ेगा। हम तो दो सौ बार बनाए लिख लिख के, आठ साल से बना रहे हैं, ऐसे थोड़े है, आठ साल से भी ज़्यादा हो गया। दो हज़ार कितना, दो हज़ार बारह से पढ़े, दो हज़ार चौदह, चौदह में नौकरी किए, पंद्रह सोलह, फिर दो हज़ार सोलह से ना सत्रह से पढ़ाना शुरू किए, सत्रह से तेईस मतलब बाईस, पाँच साल, पाँच तो पाँच तो सात, और सात साल आठ साल पढ़े हैं। पढ़ाने का एक्सपीरियंस ही मेरा छः साल का है। देखो बच्चों की एक कतार में दीपा जो है किधर, बाएं से, दीपा जो है बाएं से कितने स्थान पर है, नौवें स्थान पर, और विजय जो है दाएं से
नौवें तेरहवें
तेरहवें स्थान पर, ही ना। दीपा देखो बाएं से नौवें स्थान और विजय दाएं से तेरहवें स्थान। उसके बाद बोला दोनों अपना स्थान अदल बदल कर लेगा, यानी दीपा जो चल जाएगा विजय के जगह में और विजय के जगह दीपा के जगह में आ जाएगा विजय, दोनों अपना स्थान अदल बदल किया। अब उसके बाद क्या बोल रहा, दीपा का स्थान क्या हो जाता है, बाएं से कितना हो जाता है, सत्रहवें स्थान हो जाता है। दीपा का स्थान बाएं से कितना हो गया, सत्रह। देखो ये बाएं से सत्रह और ये बाएं से तेरह, सत्रह तेरह टोटल अगर देखते तो टोटल कितना हो गया तीस, यानी टोटल विद्यार्थी कितना हो जाएगा एक माइनस टोटल अगर विद्यार्थी बोलता तो उनतीस, आंसर यहीं पर हो जाता, समझ में आया? लेकिन आपको क्या पूछा था, विजय का स्थान किधर से पूछा है, दाएं से। देखो विजय का स्थान दाएं से कितना होगा, इधर दाएं से चाहिए ना। देखो यहाँ पर दीपा का स्थान यहाँ पर नौ था, अब यहाँ पर जब यहाँ पर दीपा आया तो यहाँ पर कितना हुआ सत्रह। देखो नौ से यहाँ सत्रह, दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह, सत्रह, यानी कितना जन आया बीच में? तीन तीन छः सात, सात जन आया ना। देखो ये सत्रह आया, अगर ये यहाँ से सत्रह आया तो यहाँ पर देखो ये तेरह था, यहाँ पर बीच में कितना जन हुआ? तीन तीन छः एक सात। दाएं से अगर इसका स्थान देख रहे हैं, विजय का स्थान है, विजय यहाँ आ चुका ना, तेरह सात और उसका स्थान एक, तेरह सात बीस और एक इक्कीसवां, गिन के गिन के मना सकते हो ना। या फिर टोटल मेरा कितना आया था? उनतीस। अब विजय आया इधर कितना स्थान पर? दाएं से आया ना यहाँ पर, अगर ये बाएं से कितना स्थान है? नौ, तो दाएं से कितना होगा? टोटल उनतीस, उनतीस अगर था तो एक बढ़ा देंगे तीस। अब तीस ये बाएं से नौवें स्थान पर, तो दाएं से कितना होगा? तो तीस में इधर बाएं से नौ है तो दाएं से कितना होगा? तीस माइनस नौ, इसे भी बना सकते, समझ में आया ना। दाएं और बाएं होगा तो क्या होगा? दोनों में प्लस होता ना, जो यह तेरह और सात, तेरह और सत्रह था, तीस था, तो दोनों में क्या हो गया? एक, दोनों तरफ से जब लेंगे एक बढ़ा देंगे यानी इकतीस। अब बाएं से यह स्थान कितना है? नौ, अगर बाएं से नौ है तो ये दाएं से कितना हो जाएगा? इकतीस माइनस नौ यानी
तीस।
वो उनतीस था, ठीक है उनतीस था ना, यानी यहाँ तीस होगा, तीस माइनस नौ यानी इक्कीस। क्लियर है?